हेलो, नमस्कार दोस्तों, मैं संजीव स्वागत करता हूं अपने YouTube channel coin India में। दोस्तों, जैसे आज आपको पता है, ये आपके सवाल जवाब वाली वीडियो है जो तीन बजे अपडेट होती है। ठीक है दोस्तों कभी कभी वीडियो लेट अपडेट होती है क्योंकि आपके सवालों के लिए टाइम लगता है इंफॉर्मेशन निकालने के लिए। ठीक है दोस्तों तो दोस्तों पहला सवाल कवर करने से पहले मैं आपको एक ख़ास इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ कि मैंने कुछ टाइम पहले वीडियो बनाई थी फाइव रुपीज़ बेल वाले कॉइन के ऊपर, जो मैंने बताए थे कि ये हमने ये छः सेट आप लोगों के आप लोगों के लिए निकाले थे, जो हमने आपके साथ साझा करे हैं। तो आप में से छः सब्सक्राइबर ने छः पैकेट हमारे बुक कर लिए थे, छः के छः बिक गए हैं, ठीक है? वह सब्सक्राइबर ने ख़रीद लिए हैं। अब हम ऐसी कुछ और रेयर आइटम निकालना चाह रहे हैं आपके लिए तो आने वाली वीडियो में आपको अपडेट मिल जाएगी। टेन रुपीज़ के क्रॉस कॉइन है 2006 और 2007 के। आपको बुक करने हैं, आप अभी बुक कर सकते हैं, ऑर्डर आपका बुक हो जाएगा। और आपको मैं बता रहा हूँ, दो पैकेट और निकाल रहे हैं। आपने नाम सुना होगा फाइव रुपीज़ के, रानी गई Delhi के। वो भी Rare coin है, हैदराबाद मिंट के। आपको पैकेट चाहिए हो, आप अभी ये नंबर आपको डिस्प्ले पे शो हो रहा है, आप अपना ऑर्डर अभी बुक कर सकते हैं, ठीक है? और फाइव रुपीज़ के बुच पटनायक जी के भी है कॉइन, वो भी पैकेट के रूप में है। एक पैकेट में सौ कॉइन है, वो भी आप बुक कर सकते हैं। दोनों ये रेयर पैकेट बता रहा हूँ हैदराबाद मिंट के, ठीक है? एक मैं आपको बता रहा हूँ नोएडा मिंट का, जमशेद सिंह टाटा का, ठीक है? ये भी पैकेट के रूप में है, ये भी आप बुक कर सकते हैं। तीनों के तीनों जो पैकेट बताए हैं आपको रेयर कैटेगरी के पैकेट है। हमारे पास मैं आप सब सब्सक्राइबर को बोलना चाहूँगा कि छः छः पैकेज स्टॉक में है जो आप लोगों के लिए निकाले हैं हमने अपने कलेक्शन में से, ठीक है दोस्तों? अगर आप सब्सक्राइबर हैं तभी आप मुझे इस व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट करना, अदरवाइज़ नहीं। बस मैं सब्सक्राइबर को देना चाहूँगा जो कलेक्शन करते हैं रेयर आइटम का, ठीक है? ये रेयर आइटम है, आगे वैल्यू बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगी। अभी भी वैल्यू कम नहीं है, बहुत ज़्यादा है, ठीक है? मगर हमें रीजनेबल में मिले थे, आपको भी दे देंगे हम। तो दोस्तों पहला सवाल कवर करते हैं किसका है। तो पहला सवाल पूछा है दीपक गुप्ता जी ने। ये पूछ रहे हैं, सर मैं आपका फ़ैन हूँ और मुझे एक रुपये के उन्नीस सौ बानवे से 2004 तक के जो स्टेनलेस स्टील में कॉइन आए हैं, इनमें ये पूछना चाह रहे हैं कौन सा सबसे ज़्यादा Rare coin है, उसको मेरे को बताइए। वैल्यू पूछ रहे हैं और ये शायद कलेक्ट करना चाहते हैं, तो मैं आपको बता देता हूँ, आप सुनिए। तो इसके मेटल की बात करें तो स्टेनलेस स्टील है, वेट की बात करें तो पूरे पाँच ग्राम का कॉइन है ये। साइज़ इसका पच्चीस एम एम है, थिकनेस इसकी वन पॉइंट फोर एम एम है, शेप इसकी राउंड है और ये आए थे उन्नीस सौ बानवे से 2004 तक। ये आप देख रहे हैं उन्नीस सौ बानवे का कॉइन और ये आप देख रहे हैं 2004 का, ठीक है। अब आपने पूछा है इसमें रेयर और स्केयर कैटेगरी भी कोई नहीं है, सब नॉर्मल कैटेगरी के कॉइन है, मगर आपके पास एरर आ जाते हैं ठीक है, एरर कॉइन की वैल्यू होती है या दोनों तरफ कोई प्रिंट एक जैसा हो जाए, या फिर एक तरफ बिल्कुल प्लेन हो, एक तरफ प्रिंट प्रिंट हो जाए, या मेटल दूसरा हो जाए, ठीक है, वो रेयर कैटेगरी के कॉइन हो जाते हैं, म्यूल कॉइन हो जाते हैं, ठीक है ना। कुछ इसमें म्यूल वैरायटी भी देख सकते हैं आप, <clears throat> या किसी का वेट कम ज़्यादा हो तो उस पर आप नज़र रखें, ठीक है, वही रेयर होते हैं। बाकी ऐसे जितने भी कॉइन आए हैं नॉर्मल कैटेगरी के हैं, कोई एरर होगा तो उसकी वैल्यू ज़रूर बढ़ जाएगी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कवर करते हैं किसका है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है आशीष वर्मा जी ने, हैश टैग coin मीडिया, सर मेरे पास पाँच रुपये का कॉपर निकल का उन्नीस सौ चौरानवे का हैदराबाद मिंट का कॉइन है, तो ये मार्केट प्राइस जानना चाहते हैं। तो ये आप देख रहे हैं उन्नीस सौ चौरानवे का ही कॉइन है। ये फाइव रुपीज़ के कॉइन आए थे नौ ग्राम वेट में। इसके मेटल की बात करें तो कॉपर निकल है, थिकनेस इसकी थ्री एम एम है, शेप इसकी राउंड है, ठीक है। उन्नीस सौ बानवे से दो हज़ार चार तक आए हैं ये। ये आए हैं भारत की चार मिनट में और एक मिनट है ये इसमें विदेशी मिनट है मॉस्को, ठीक है। आपने उन्नीस सौ चौरानवे की वैल्यू पूछी है। उन्नीस सौ चौरानवे में नॉर्मल है एकदम वैल्यू, यूएनसी में जाती है दस से पंद्रह रुपये, ठीक है। अगर आपके पास 2004 का है तो उसकी वैल्यू ज़्यादा है। कैलकाटा मिंट में भी सौ रुपये तक मिल जाएंगे आपको, मगर मुंबई मिंट में है यूएनसी में तो आपको 800 से 1200 रुपये के बीच में मिल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कवर कर लेते हैं किसका है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कैलाश सागर जी ने, हैश टैग coin मीडिया, ये आपने गलत लिखा है तो आप बीच में ना गैप ना देना अगली बार से, वो लिया नहीं जाएगा सवाल। बस ये लिया है कि लोगों को समझाने के लिए कि ऐसे ना लिखिए, पूरा हैश टैग से जोड़ के लिखिए पूरा, ठीक है। तो ये उन्नीस सौ तिरसठ का इनके पास पच्चीस पैसे का कॉइन है, एरर कॉइन है, और ये उसकी मार्केट वैल्यू जानना चाहते हैं तो ठीक है, मैं आपको कीमत बता रहा हूँ। देखिए उन्नीस सौ तिरसठ की कीमत जानना चाह रहे हैं तो ये आप देख सकते हैं रुपये का चौथा भाग उन्नीस सौ तिरसठ, मगर इनके पास एरर है। अब वो कितना बड़ा एरर है वो मैं देख के ही बता पाऊँगा, बस मैं आपको एरर की वैल्यू बता देता हूँ। इसके मेटल की बात करें तो निकल है, वेट की बात करें तो ढाई ग्राम का कॉइन होगा, साइज़ इसका अट्ठारह पॉइंट सात एम एम है, थिकनेस इसकी one point three two M M है, शेप इसकी राउंड है। वैसे आपके पास सिंपल यही वाला कॉइन है तो वैल्यू है यूएनसी में दस रुपये, मगर आपके पास एरर है, एरर जितना बड़ा एरर होगा उतनी ज़्यादा वैल्यू होती है। जैसे दोनों साइड एक तरफ छप गया तो पाँच हज़ार रुपये है, जैसे पच्चीस पैसा आ गया तो पच्चीस पैसे पीछे भी छपा है तो वैल्यू बिल्कुल पाँच हज़ार रुपये मिल सकती है आपको। मगर आपके पास एरर नॉर्मल है, थोड़ा सा डाई शिफ्टिंग एरर है तो ज़्यादा से ज़्यादा सौ से डेढ़ सौ रुपये, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कवर कर लेते हैं किसका है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है मधु गुप्ता जी ने, हैश टैग मीडिया, सर मेरे पास इनके पास वो है वर्ल्ड फूड डे पे जो कॉइन आए थे उन्नीस सौ बानवे में वन रुपीज़ का तो ये करंट मार्केट वैल्यू जानना चाह रहे हैं तो मैं आपको बता रहा हूँ मधु जी, सुनिए। ये कॉइन होगा आपके पास। मेटल की बात करें तो कॉपर निकल में है, वेट की बात करें तो साढ़े छः ग्राम का कॉइन है, और इसकी थिकनेस की बात करें तो one point five eight M M है, ठीक है। शेप इसकी राउंड है। ये आया था उन्नीस सौ बानवे में, एक ही मिनट की तरफ़ से आया था कैलकाटा मिंट। वैल्यू की बात करें तो आज इसके सौ से डेढ़ सौ रुपये है यूएनसी कंडीशन में। ठीक है मधु जी, मगर इसमें कोई एरर हो जाता है तो वैल्यू बढ़ जाएगी इसकी, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कवर कर लेते हैं किसका है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कश्मीरी गोट टैलेंट ने। तो हैश टैग मीडिया सर मेरे पास वन रुपीस है टूरिज्म India का, डायमंड मिंट का उन्नीस सौ इक्यानवे। तो ये वैल्यू जानना चाह रहे हैं तो ठीक है मैं आपको बता रहा हूँ, सुनिए। दोस्तों इससे पहले मैं आपको बोलना चाहूँगा कि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त यारों में वीडियो शेयर करिए कि लोगों को वैल्यू पता लगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो अभी लाइक कर देना और आपको कोई भी सवाल पूछना है आप हैश टैग coin मीडिया लिख के इसी वीडियो के नीचे पूछ सकते हैं। कल की डेट में जो वीडियो अपडेट होगी उनमें से पाँच लक्की विनर के सवालों के जवाब दिए जाएंगे, ठीक है। अब इन्होंने ये पूछा है वन रुपीज़ का जो उन्नीस सौ इक्यानवे में टूरिज़्म ईयर पे आया था, तो ये आप कॉइन देख सकते हैं, ये कॉइन होगा आपके पास। इसमें यूएनसी सेट भी आए हैं, यूएनसी सेट बहुत महंगे हैं। आपने इस कॉइन का रेट पूछा तो मैं कॉइन की वैल्यू बता रहा हूँ। इसके मेटल की बात करें तो कॉपर निकलना है, वेट की बात करें तो छः ग्राम का है और इसके साइज़ की बात करें तो छब्बीस एम एम है, ठीक है। शेप इसकी राउंड है। ये मुंबई और हैदराबाद मिंट में आए हैं उन्नीस सौ इक्यानवे में, ठीक है। अब इसकी वैल्यू की बात करें तो वैल्यू जाती है इसकी पचास रुपये से अस्सी रुपये के बीच में यूएनसी में, ठीक है। यूएनसी कंडीशन में है तो आपको अस्सी से सौ रुपये मिल सकते हैं, नो प्रॉब्लम, ठीक है दोस्तों। ऐसे आपको भी कोई सवाल पूछना है तो आप हैश टैग coin मीडिया लिख के पूछ सकते हैं इन लोगों की तरह, बिल्कुल सही लिखना जैसे इन सब ने लिखा है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार तो सब्सक्राइब कर लेना और ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए आप बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन करिए जो आपको वीडियो सबसे पहले मेरी मिल सके। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। Okay bye, take care.